हेलो दोस्तों अमीद है आप सभी ठीफ होंगे दोस्तों मैं हूँ फ्रॉम पीफटन फैक्ट से आज लेकरा है हूँ आपके लिए टेक्नोलोजी फैक्ट कुछ ऐसे फैक्ट जो शायद ही आपने कभी जाने होंगे जैसे कि अपने थांबने में देखी लिया है यह सरकल में क् अब कर्वण मेंगे लेकिन क सबसे खतरना को इस वीडियो में तो चलिए है अज का वीडियो 10 क्या आपको पता थी और फिर उसके बाद वो e-books पर आगी और फिर उसके बाद वो e-commerce वेबसेट पर आगी तो हिरान करने वाली बात यहीं है कि आप खुद सोच गे जो एक कंपनी प्रिंटर बुक्स बनाती थी वो उसके बाद e-books पर आई और फिर दुनिया की इसाफ से बड़ी e-commerce वेबसे में नहीं है लेकिन फेक्ट यह हैं कि जे 1865 में कागिज बनाने का काम करती जी हां जो नोकीय कंप्रियम सबसे पहले टोईलेट पेपर बनाया करती थी आपको यह फेक्ट पहले पता था जा नहीं कमेंट वोक्स में जूरूर रुकता है इंटरनेट तो आजकर हर कोई चानमे को बारत में सबसे पहले इंटरनेट आया था इससे पहले बारत में इंटरनेट नहीं हुआ करता था इंटरनेट तो छोड़िए बारत के लोगों को यहीं नहीं पता था कि इंटरनेट होता क्या है अगर आपने अपने प्रिंटर इंक बचानी है तो जो कंप्यूट ट्राइज दूरूर की जिए से जो 20% वेडियों होती है सेक्ट नू कुल बेंटरी को लगा कर आपका कोई भी प्रॉडक्ट्र खराब होता है तो आप उसको हमारे पास अलाईगे हम उस खराब हुए प्रडक्र की जगा पर आपको नेया प्रडक्र देंगे। लेकिन इनकी एक शर्ट यह है कि प्रडक्र के माली को जैंब प्रूफ दिखाना होगा कि आपकी ही बैटरी लगाकर मेरा प्रडक्र खराब हुआ है। अगर वो ऐसा कर पाता है, तो प्रोडक्ट जितना मर्जी महंगा हो, वो इसको बदल कर जरूर देंगे. Fact number 3, Huawei Company. क्या आपको पता है कि ये कंपणी की चुरात कैसे हुई की? ये कंपणी साबसे पहले एक्स्चेंज स्विच्स बनाती थी. अगर आपने किसी को phone करना है, तो आपको पहले उसका number dial करना होता था, और फिर आपका call एक्स्चेंज स्विच्स के पास जाता था, जानी कि Huawei कंपणी के पास. तो आपको इस company को कहना पड़ता था कि मेरी उस फ्लाने व्यक्ति के पास बात करवा दो तो ये आपकी काल को उसके पास मेलूरी लेके जाती थी तो यही सब कामकारती सबसे पहले ये हुआवी company इसके अलाबा आपको बता दे कि ये company दुनिया की सबसे बड़ी टेली कॉम company है क्योंकि दुनिया की 80% टेली कॉम company के साथ हुआ भी company की partnership है तो इसी बज़ा से ये दुनिया की सबसे बड़ी टेली कॉम company है Fact No.2 क्या आपको पता है कि दुनिया का सबसे खतरनाख computer कौन सा है ये जो pick up screen पर देख रहे हो जे है दुनिया का सबसे खतरनाख computer अब आप सोच रहे होंगे इसमें खतरनाख वाली कौन सी बात है ये कोई हथ्यार तो है लेकिन हम आपको बता दे कि ये खतरनाख इसलिए है क्योंकि इसमें पूरी दुनिया के सबसे खतरनाख computer माना जाता है और इसकी कीमत पूरे साथ क्रोडर पे है और ये न्यूज यार्क में रखा गया है अच्छा इन सरकल्स को थोड़ा ध्यान से देखिए आपको कुछे समझ में आया अगर नहीं आया तो थोड़ा और जोड़ डालिए चलिए फिर भी नहीं आया तो हम आपको बता देते हैं जो वही चीज़ है असल में जो ट्वीटर का लोगो है वो इनी सरकल्स को आपस में जोड़ जोड़ कर बनाया गया है तो आप आप अच्छे से समझगे होंगे कि जो ट्वीटर का लोगो है वो कैसे बना है तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी अगर साच में और वीडियो लाके रते हैं और ये वीडियो लास्टर तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद